दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका कलादिर्खा मुंबई के इसकार्शक्रम में, धन्यवाद तो आईए मिलते हैं आज के कलाकार से मेरा नाम चितन बुसले हैं, मैं पूने से हूँ, हमारा पूने से एक ग्रूप है, तो उसमें छे आर्टिस्ट है चेतन बुसले, कनिश का थुक्ते, राजन पिंपले, जोते आड़ाओ, उशार जादो, ये छे आर्टिस्ट है, तो उनका अलग-अलग टाइप का काम है तो उन में से स्कल्प्चर है, अबस्ट्रेक्ट प्रिंटिंग है, सेमे रियरिस्टिक है, ये सब प्रिंटिंग है मेरा नाम राजन पिंपले, मैं पुना से हूँ, अभी नोग कॉलेज में मेरा एजूकेशन हुआ है, तो आठ साल का मुझे एक्स्पिरिंस है अभी, और अबस्ट्रेक्ट बेंटिंग इसमें मैं काम करता हूँ, तो अभी ये जो पेंटिंग्स है, ये मैंने पॉइंटिलि है, तो इसमें हर एक तरह की थोड़ी सी वराइटी में काम किया है, जो कि आर्टिस आर्ट फिल्ड में जो होता है, हाई की, लोग की और मिडल की में जब लोग, ये वर्ख है मेरा एक सी स्केप है, और बीच का पार्ट है इसके अदर, वो हाई की में किया है, और जब हम हर चीज एक ग्लास से देखते है, जब हम रेड ग्लास से देखेंगे, तो जो हर एक कलर आपको रेड की इंटेंसिटी में दिखता है, तो वो मैंने इस पेंटिंग में अभी दिखाया है, तो ये दे सकते है, आप यहा से डिप टॉन तू मिडल तून तू और ओर बोस्टली है लाचित टून ध tuck क से दे मिनमग cha मतलू ये मांने दो खेता है, नहीं जर और इस दोकी में प्लुट टून मुन तून दून अफ़ टून कर से रेंगल बूट झाए चैव तूब है है यह लोगार लिजा आर जो हैसे में तो लागिश खिन में लाट तून अफ दूनी है like you use in that and this is a stylization of pointillism so another one when you see this like that painting so is like a landscape painting but like a basic color to gradation like that so this one i have used in that paintings so you can see there like a too many points in that like when you see red or orange color so you see like uh yellow orange color tink or like that this just small size of painting and is my most valuable painting because of I just making that painting something is a specially seed part of this these are like this yellow part is like a boat of corner and this is the seeds part and these are soil of of this seeds and so this thank you हाई मेरा नम कनिश्का दिपक थुक्टेव मैं पुना से हूँ इस अर्ट वर्क्स है में जह अंगिर आट गारी में काज़ीम हमारा शोर लगा हुआ हैं तो यह अर्ढ्र पार्समील में काम किया है चुछा इंदल किया हुए मैनने में मैंने-मे टल तो इसमें मैंने इचिंग दिखाया, इचिंग किया है, और कलर फिल किया है, इसमें मैं प्रीज का और नेचर के सम फर्म्स लिये, और इसमें मैंने संसेट, संराइज ऐसा दिखाया सब, विलेज वगरे दिखाया है, कि नेचर से हम कैसा अब कनेक्टिंग में और मेरा नेचर इसमें इसमें आप्लिक सथे म fanpage करने करने के इसा हो सकता है और इसमें जिछ सकते हैं इसमें इसमें भी मैंने 3 की के स्टी सेपिसले के स्टुई कर देक्ष्र लेकर यह सब दिकाया कि इतने इंप्रेसर्ट्न किया रहिख विसका अप्रिसली का तिक्टेशे है, में हुआ नहीं है इट दिख है इट three-d मों कि आप घूम के देख सकते एं फेवाल वाली परेइब से लीवड आप दिखा थीड विंड का स्वीडिका है विंड का फ्लोय में इडिका इर बर्ड की वर्म लीड़ दिखा है और दीड हाएं और वीड दिखा जुब्आ अब बर्ड का इसमें इसमें इडिखाया का चॉम्बनेशन है मेरा जांगी शोमें गूर्प एक्षबिशन लगा हुआ है तो इदेट जिए भिछ और छेषग अर्टिस्ट विया तोगेदर and there are different kind of medias and material we are using every artist has its own style so these are my artworks this is S's and so this one is core system artwork it is on canvas her name is Jyoti Yadav and we all are from Thule this is the second artist Abbas Aikar so he is basically into buddhas and god and peace theme and different kind of texture he has this is also acrylic on canvas so the third artist this is Tushar so he is basically his theme is like a bull and the positivity of our home and everything connected to Vastu and all so he is our hero artworks same acrylic on canvas and he is also from Pune we all are from Pune only we know each other we are friends for so many years now and mostly we do group shows together this is Rajan he has done the stippling work and he has done a finger and he has made it from his hand on canvas and this theme is nature and this theme is nature and mountains और ये चैतन बोसले के हैं, पेंटिंटिंग्स, अब्स्ट्राक्ट और कैन्वस, और उसका भी प्रेम सेम वह लेक, नेचर, यूमन का कॉम्बिनेशन और सेग धन्यवाद, आप सबका इस कास्ट्रम में सामिल होने के लिए, आप से एक नमर निवेदन है कि कृपया चैनल को लाइब और सब्सक्राइब करें, आपको ये कार्शक्रम कैसा लगता है, या आगे और क्या देखना सुनना चाहते हैं, कृपया कॉमेंट वाक्स में लिख कर हमें बताएं, धन्यवाद दोस्तों